हलो फेंज, एवरीवन, सबको मैं सबसे पहले एक अपील करना चाहता हूँ, एक वीडियो वाइरल हुआ है, जो शेमफुल है, दुखी है, सबको दुख लग रहा है, मुझे बहुत फोन आया है, लेकिन मैं आपको एक अपील करना चाहता हूँ, और हाद जोर के अपील करना कि जो लोग गलत काम करते हैं, उसका जवाब हमें गलती से नहीं करना चाहिए, ठीक है, उन्होंने मेरा पुतला जलाया, मेरे फोटो में थूका, उन्होंने गलत चीज़ किया, इसके लिए सब ने इसको कंडियम किया है, लेकिन मैं अपने तीप्रा मौथा के वरकर्स को, म एक ही बात बोलना चाहता हूँ, जो लोग ये कर रहे हैं, वो हमारा थांसा के खिलाफ है, वो हमारे यूनिटी के खिलाफ है, और इनको लगता है ये करने से तीप्रासा तीप्रासा से फाइट करेगा, अगर आप गुसा होकर, वाइलेंटली होकर रियाक करोगे, तो वो ल सबसे बात किया है, मैं आज फिर से आपको अपील कर रहा हूँ, कि किसी और का पुतला ना जलाए, किसी और के फोटो में ना थोके, किसी और लीडर के उपर गाली या स्लोगन डियरिंग नहीं करे, क्योंकि मैं आपको एक ही बात बोलना चाहरा हूँ, कि तिप्रा मोथा थ खंसा के खिलाफ है, और अगर आज आप तिप्रासा बनके तिप्रासा ही के अगेंस्ट ये सब करेंगे, तो मुझे शरम लगेगा, तिप्रासा दोफा का नाम नीचे गिरेगा, ये मैं आपको अपील करना चाहता हूँ, जो लोग मेरे खिलाफ हैं, वो मुझसे धरते हैं, वो जानते हैं कि मैं कॉंप्रमाइज नहीं करूँगा, तो ये लोग हमको उकसाने की कोशिश करते हैं, लेकिन माई दियर तिप्रासा लोग, मैं यहां में आपके लिए गाली सुनने के लिए तयार हूँ, आपके लिए मैं अपना जिन्दगी का सैक्रिफाइस करने के नहीं आया हूँ, मैं राजदीती में इसके लिए आया हूँ, क्योंकि हमारे तिप्रासा को कॉंसिटूशन के अंदर एक सेलूशन मिलना चाहिए, मैं इसके लिए आया हूँ, मैं आपको कुछ देने आया हूँ, कुछ लेने नहीं आया हूँ, और ये लोग जो आये हैं, ज चीज नहीं करेंगे जो इन्हों नहीं किया हैं मैं आपके साथ हूँ आप एक रहिए 2023 में तीप्रा मथा जीतेगा और जब हम जीतेंगे तब हम गभर्मिंट अब इंडिया को एक ही बात बोलेंगे कि हमारा constitutional solution दीजे वरना हम किसी के साथ नहीं हैं हम अपने साथ अपने तीप्रासा के साथ अपने दौफा के साथ SC के साथ, मुसल्मान के साथ, चाहबगान के वरकर्स के साथ जो भी तुप्रा में वंचित है, जो भी तुप्रा में जिसको opportunities नहीं मिला है, हम उनके साथ है हम किसी के खिलाफ नहीं है, हम कोई community के खिलाफ नहीं है कोई धरम के खिराफ नहीं है हम सिर्फ अपने लोगों को Constitution Empowerment देना चाहते हैं ये लोग नफरत के राजनिती करते हैं ये लोग गंदी राजनिती करते हैं इनके जैसे राजनिती हमको नहीं करना है मैं जानता हूं कि बहुत लोगों गुसे हैं बहुत लोगों को अंदर नाराज़गी है लेकिन मैं प्लीज फिर से आपको हाथ जोग के अपिल करता हूँ वो गलती मत करो जो इन्होंने किया है आप किसी का पुतला नहीं जलाओ आप किसी के अगे स्लोगन्स नहीं दो और किसी के फोटो में थुको मत उन्होंने ये गलत के काम किया है हमें ये काम नहीं करना चाहिए I love all of you all and God bless तीप्रासा God bless तीप्रादौपा तीप्रासा आईकलोगत हो I love all of you all हम भाई